नमस्कार फ्रेंड्स, आज हमारे साथ जगन्नाथपुर पश्चिमी सिंहभूम के विधायक सोनाराम सिंकू, जो कि अपने आप में एक ऐसे विधायक हैं कि जो उस एरिया, जहां तक मैं जानता हूं जगन्नाथपुर को, वो 90% लोग लगभग गांव में निवास करते हैं और ट्राइबल, बहुत डेंस ट्राइबल बेल्ट है। भारत सरकार या राज्य सरकार, खासकर झारखंड गवर्नमेंट की बहुत बड़ी तवज्जो है कि हमारे ट्राइबल्स, खासकर यहाँ के मूलवासी, आदिवासी या झारखंड के वैसे लोग जो कि मेन स्ट्रीम में आए, उनको उनकी जीवन को आसान किया जाए, उनकी ज़िंदगी में जो फैसिलिटी सरकार को देना चाहिए वो सरकार प्रोवाइड करे। इसके लिए मुख्यमंत्री ने कई एक योजना चलाई, आपकी योजना, आपकी सरकार, आपके द्वार, इसके बाद एक कई एक योजनाएं। इसी के साथ एक आंतरिक संसाधन एवं केंद्रीय सहायता समिति, जिसमें विधायक जी उसके सदस्य भी हैं। तो आज हम लोग इनसे बात करते हैं कि विधायक जी, जगन्नाथपुर विधानसभा क्षेत्र में डेवलपमेंट, खास करके एग्रीकल्चर डेवलपमेंट, फूड प्रोसेसिंग, खास करके आपका इंडस्ट्रियल बेल्ट भी है, मिनरल बेल्ट है, बहुत रिच प्लेस है, लेकिन वहाँ के पब्लिक को जो भी सुविधाएं मिलनी चाहिए अभी तक थोड़ी सी कहीं ना कहीं उसमें एक क्वेश्चन मार्क हो जाता है। तो क्या आपने चैलेंज लिया है कि वहाँ पर उस सब चीज़ों को कैसे दूर किया जाएगा?
देखिए, आज हमको लगता है झारखंड राज्य अलग होने का लगभग बाईस साल हो गया, बाईस तेईस साल हो गया है।
जी जी। हम्म।
जिस तरह राज्य अलग होने के बाद सुदूरवर्ती क्षेत्र के आदिवासी मूलवासी को सरकार का लाभ मिलना चाहिए था, उन लाभ नहीं मिल पाया है।
जी।
जबकि आदिवासी मूलवासियों के लिए राज्य अलग हुआ था और झारखंड राज्य अलग होने के लिए लड़ाई में कई लोग शहीद हो गए और कई माँ बहनें विधवा हो गए, कई बच्चे अनाथ हो गए।
जी।
लेकिन आज हमारे माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी ने हमारा राज्य के लिए कई योजना चलाई है गांव-गांव तक पहुंचाने का। और हाल ही में आप लोग देखें, आपकी सरकार आपके द्वार के माध्यम से कई लोग राशन से वंचित था, वृद्धा पेंशन से वंचित था, बहुत सारा लाभ नहीं उठा पा रहे थे। लेकिन आज बहुत लोग को लाभ मिला है और मिल भी रहा है।
जी।
हमारे सरकार काम भी कर रही है, बहुत अच्छा काम कर रही है।
जी।
और आने वाला समय भी राज्य की जनता गरीब को लाभ मिलेगा। और हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं अपना अपना क्षेत्र विधानसभा में जहाँ भी पुल पुलिया हो, सड़क हो। और हमारा जगन्नाथपुर क्षेत्र बहुत सरांडा क्षेत्र है, नक्सली बात है।
जी।
आप जानते हैं कि नक्सल वहीं से तुलकोबाद, छोटा नगरा आप जानिए रहे मनोहरपुर क्षेत्र में किस तरह नक्सलियों का दबदबा होता, लेकिन आज हम लोग सब उस क्षेत्र में जा सकते हैं, घूम सकते हैं, गरीबों का समस्या को सुन सकते हैं।
जी। जी।
कई लोग आप जीने का बहुत आसान हो गया है।
विधायक जी, उसमें जानना चाहते हैं जैसे सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट, जैसे सामाजिक आर्थिक विकास जब होती है तब वहाँ पे नक्सलिज्म के ऊपर कमान कसा जाता है, क्योंकि नक्सल्स को बैरल से और बुलेट से रोका नहीं जा सकता, क्योंकि एक सामाजिक समझिए कि एक ऐसी संवेदना है कि विकास जहाँ नहीं होगा दरिद्रता होगी, परेशानी होगी, वहीं पे नक्सलिज्म डेवलप होता है। और जगन्नाथपुर के लोग जहाँ जहाँ भी गए हैं दुनिया में बहुत नाम कमाया है, चाहे वो खेल सेक्टर क्यों ना हो या फिर आपके प्लेयर्स पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। हॉकी में जब india में बड़े, india कभी हमारा नेशनल टीम है हॉकी का और नेशनल गेम भी है हॉकी, तो इसमें खेलने वाले लोग जगन्नाथपुर के हुआ करते थे उस टाइम में जब मेजर ध्यानचंद कप्तान हुआ करते थे। तो जगन्नाथपुर का नाम पूरे विश्व पटल पे है। लेकिन आज के डेट में ऐसा लगता है कि विकास की जो बयार बहनी चाहिए उसमें दो विभाग, तीन विभाग तो ऐसा लगता है कि बहुत ज़रूरी है। एक तो शिक्षा, क्योंकि जगन्नाथपुर दूर दूर गांव है तो वहाँ पर शिक्षा के ऊपर काम करने की आवश्यकता है। स्कूल, जैसे गांधी जी कहते थे कि स्कूल तक विद्यार्थी ना आए तो स्कूल को विद्यार्थी तक जाना चाहिए, तो वो बात। दूसरी, स्वास्थ्य के ऊपर काम करने की आवश्यकता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ऐसे जादू टोना का चक्कर चलता है जिससे हमारी महिलाएं और हमारे बच्चे परेशान होते हैं, बीमारी खराब हो जाती है और उनका काल के गाल में वो समा जाते हैं। तो स्वास्थ्य के ऊपर बड़ी ध्यान देने की ज़रूरत है। और तीसरा, सरकार की योजनाओं को उन तक पहुंचाने का। तो आपकी सरकार तो इस तीनों काम के ऊपर बड़ी तवज्जो दे रही है, तीनों काम पर, लेकिन थोड़ा शिक्षा और स्वास्थ्य, ये दो काम को हमें लगता है और तेज करना है। तो क्या इसके ऊपर आप कुछ योजना बनाए हैं और इसके लिए पब्लिक की तरफ आपका कुछ रुख है?
देखिए, <clears throat> स्वास्थ्य के प्रति अभी हाल ही में आप जानिए रहे हैं कि स्वास्थ्य हर प्रखंड में शिविर लगाया जा रहा है, क्योंकि सरकार का ये लक्ष्य है कि ओझा गुनी के चक्कर में ना रहे।
जी। जी।
स्वास्थ्य, आपको स्वास्थ्य सुविधा नहीं मिलने पर गांव के लोग जो है ना ओझा गुनी के चक्कर में फंस जाते हैं, फंस जाते हैं, क्योंकि उसको स्वास्थ्य सुविधा नहीं मिलने से तो आप पूजा पाठ में जाना पड़ेगा उसको, और अंधविश्वास हो जाते हैं, उसी में डाइन का जो हत्या हो जाता है, कई चीज़।
हम्म। जी। जी जी जी। जी जी जी। अंधविश्वास हो जाता है, बिल्कुल। हम्म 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 कई एक ऐसी चीज़ें, कुरीतियाँ हैं जो आ जाती हैं सामने।
हाँ, अब सरकार, हमारी सरकार ने प्रयास किया है, अब हर पंचायत में स्वास्थ्य शिविर लगा, लगाने का प्रयास किया, आप कुछ दिन पहले लगा भी है और उस पर जागरूक किया जा रहा है।
हम्म। जी।
अब
और स्कूली शिक्षा की तरफ विधायक जी क्या रुझान है, क्योंकि प्राइमरी स्कूल खास करके आपके क्षेत्र में, क्योंकि वहाँ पर हमारे बच्चे कैलिबर कैलिबर बहुत है उनके अंदर, कैपेबिलिटी भी है, थोड़ा सा सपोर्ट करने की आवश्यकता है, तो क्या उसके ऊपर योजना बन रही है कुछ?
अब सरकार देखिए दो साल तो कोरोना काल में ही चले गया, बहुत बच्चों ने स्कूल को का विद्यालय नहीं जाने के कारण बहुत सारा ड्रॉप आउट हो गए हैं।
जी। ड्रॉप आउट हो गए। हम्म।
और अब इधर जो भी हो रहा है शुरुआत अभी, अब सरकार प्रयास कर रही है, होगा।
हम्म। जी।
लेकिन हमारा सरांडा क्षेत्र में बहुत लोग जो है ना रोज कमाने खाने वाला लोग भी है, कोई बच्चा को पकड़ा देता है, कोई बकरी को चराने के लिए भेज देता है, इसी कारण भी।
हम्म हम्म। हम्म जी।
लेकिन अब प्रयास सरकार कर रही है सब बच्चों को स्कूल में ले भेजने का।
जी। भेजने का। हाँ देखिए विधायक जी, ये तो हमारी भी जिम्मेवारी है, आपकी जिम्मेवारी तो है ही है, मेरी भी जिम्मेवारी है, क्योंकि हम अपने बच्चों को अवेयर करें, लोगों में अवेयरनेस फैलाएं कि बच्चों को स्कूल लेकर जाएं, क्योंकि वही बच्चे हमारे देश के भविष्य हैं। झारखंड और भारत किसी किसकी किसके वजह से बना है? झारखंड और भारत का अगर नाम है तो हमारे बच्चों से है, हमारे यहाँ के लोगों से है। तो जितने हमारे लोग स्ट्रेंथफुल होंगे, शाइन करेंगे, झारखंड भी शाइन करेगा और भारत भी शाइन करेगा। विधायक जी, आखिरी सवाल कि हमारे क्षेत्र में खास करके स्किल डेवलपमेंट के ऊपर काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारे यहाँ से हमारी बेटियाँ, हमारे बच्चे बाहर जाके काम करने पे मजबूर हो जाते हैं, क्योंकि आर्थिक स्थिति थोड़ी उनकी मजबूत नहीं होती। तो क्या हम लोग स्किल डेवलपमेंट, कुछ नर्सिंग विश्वविद्यालय या कुछ के ऊपर काम ऐसा कर रहे हैं कि जिससे कि हमारे बच्चे हमारे राज्य में, हमारे डिस्ट्रिक्ट में ही रुकें और हमारे डिस्ट्रिक्ट में ही उनको रोज़गार देने की कोशिश किया जाए, जिससे कि वो उनके साथ कोई शोषण न हो और वो हमारे राज्य का एसेट बन सके?
हाँ, ये तो हमारा प्राथमिकता है सरकार की कि यहाँ के बच्चों को बाहर दूसरा राज्य में नहीं जाना चाहिए और हमारा सरकार प्रयास करेंगे जितने भी बच्चों को अपना राज्य में ही रोजगार देने का हम लोग भी बात रखेंगे और होना भी चाहिए।
जी।
जो राज्य से पढ़े हैं वही राज्य में रोजगार मिलना चाहिए, दूसरा राज्य में जाने के लिए यह ना हो।
जी।
हम लोग प्रयास है, सरकार भी इस पर चिंता है।
जी। और एक अब लास्ट में छोटा सा सवाल, क्या 2024 की जो चुनाव है, इलेक्शन है, क्या आपकी तैयारी और चुनाव मोड में आ गए हैं, यस या नो? <laughs>
देखिए 2024 का चुनाव हमारा सरकार अभी गरीब जनता किसानों के लिए काम कर रहे हैं। आप जान रहे हैं कि देखिए कई समय से लोग लोन लिए हुए थे, लेकिन हमारा कृषि मंत्री ने सब लोग को लोन माफ़ी का काम किया है और
हम्म। काम किया।
बहुत सारा काम हो रहा है, सरकार ने हमारा कर रहे हैं और 2024 में चुनाव में फिर से हमारा सरकार आएंगे और निश्चित है।
जी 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 बिल्कुल जी, बहुत जी बहुत बहुत धन्यवाद सिंकू जी, क्योंकि ये विधायक होने के साथ साथ एक पब्लिक फ्रेंडली पर्सन है और लोगों के साथ इनका मिलना जुलना और सरकार को इस तरह से इन्होंने, क्योंकि हेमंत जी की ये टीम है, ड्रीम टीम है हेमंत जी की, उसी में एक सदस्य हैं सोनाराम सिंकू जी, विधायक होने के साथ साथ उनके सहयोगी भी हैं। तो कारण क्या, इन्होंने बड़े सॉफ्टली बताया कि 2024 पार्टियों की चुनाव तो होती ही रहती है, 2024 में हम भी पूरी तैयारी के साथ उतरेंगे और हमें पूरी उम्मीद है कि हमारी सरकार फिर वापस आएगी, इनका कहना है। दूसरी बात कि जो भी विधायक ने बात बताई आपके सामने कि जगन्नाथपुर खास करके जो हमारे पश्चिमी सिंहभूम के लोग हैं और जो चाहते हैं कि हम डेवलप करें, तो सिस्टम के साथ मिलकर चलना होगा। उसमें मीडिया भी, हमारे चुने हुए प्रतिनिधि भी और वहाँ रह रहे लोग भी। जब ये तीनों का विचार और सहयोग मिलेंगे तब कोई भी योजना सफलीभूत होगी और वहाँ भी हमारा जगन्नाथपुर भी हमारे सिंहभूम की तरह, टाटा नगर की तरह शाइन करेगा। नमस्कार, डॉक्टर अनुज शर्मा के।